दोस्तों सौगत करता हूँ आपका हिंदी डिफेंस शोक एक और एपिसोड में जहां मैं लेकर आता हूँ आपके लिए डेली डिफेंस अपडेट्स DRDO ने इधर दुनिया को अगनी 5 वार ब्रमोस ER में उलजाय रखा और उधर कर दिया है बहुत बड़ा कांड जी हाँ दोस्तों DRDO ने एक नए प्रजेक्ट को अनिवील कर दिया है मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जो डिफेंस एक्सपर्ट की तरव से बताया जा रहा है उसे मैं इस वीडियो में एक्स्प्लेन करने वाला हूँ बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो है क्योंकि भारत से रिलेटेड या बहुत इंपॉर्टन प्रजेक्ट होने वाला है और जब से यह मीडिया रिपोर्ट बाहर आया है चीन और पाकिस्तान की तो जैसे हालत ही खराब होगी और उनके डिफेंस एक्सपर्ट को सोचे नहीं बन रहा कि भारत अपने प्रजेक्ट वेदा में क्या बनाने वाला है अखिर इसके उपर जैसी बाते चल रहे हैं उसके बाद भारती से ना और ज़्यादा तागतवर होने वाली है Actually में यह अभी कोई मिसाइल नहीं है यह एक future project है जिस पर DRDO ने बहुत तेजी से काम करना भी शुरू कर दिया है हाला कि DRDO ने इस project के बारे में कुछ बताया नहीं है और कुछ defense experts नहीं आनुमाल लगाया है कि यह एक interceptor है ballistic missiles के लिए जैसे कि हमारे पास AD-1, AD-2 और प्रदिम्न missiles है यह उसी तरह का एक missile है जो BMDA का ही एक next generation missile होगा और सबसे long distance का होगा जो दुस्मन के ballistic missiles को हवा में ही मार गिराएगा फिर कुछ defense experts का यह भी मानना है कि यह roadside satellite launch vehicle है और इसका use क्या होगा मान लिजे कि भारत और चीन के भी चियोद होता है और चीन हमारे satellite को मार गिरा देता है ऐसे में हम इस satellite को emergency basis पर launch कर सकते हैं भारत में कहीं से भी क्योंकि यह canister based होगा जिससे हम कहीं भी move कर सकते हैं अपनी जरूरत के हिसाब से फिर कुछ defense expert का यह भी मानना है कि यह asset missile का नया संस्क्रण है आपको बता दो कि asset का परिक्षन दो से तीन साल पहले किया गया था जिससे हमें anti satellite capability प्राप्थ हुई थी और यह दोनों ही missile देखने में भी एक जैसे ही लग रहा है मतलब यह लग रहा है कि यह एक asset का दूसरा संस्क्रण है जो पहले से कहीं ज़्यादा powerful होने वाला है अगर ऐसा है तो युदिक इस्तिती में हम दुस्मन के satellite को अराम से मार गिरा सकते हैं जो भारत के लिए एक बहुत ही बड़ा strategic advantage होगा किसी भी युद में वही कुछ defense experts का यह तो यह तक कह रहा है कि यह भारत का अगनी 7 missile project है जिस पर D.I.D.O. ने काफी तेरी से काम करना शुरू कर दिया है और यह अगनी series का सबसे advanced और longest range का missile बताया जा रहा है खैर इन सभी में कोई न कोई भी चीज D.I.D.O. बना रहा होने वाला यह बहुत उप्योगी है और भारत के लिए यकीनन यह बहुत बड़ा project है जिससे भारत आगे और ज्यादे strong होने वाला है दोस्तो जब से इस project का पता चला है पाकिस्तान मीडिया की तो जैसे हालत खराब हो गई है और पाकिस्तान defense analyst को सोचे नहीं बन रहा कि भारत आखिर क्या कांड करने जा रहा है खेर भारती होने के नाते मुझे DRDO पर गर्व है ऐसे ही हमारा DRDO दिन रात तरकी करते रहे और हमारे देश को और ज़्यादा powerful बनाए दोस्तो आपका क्या कहना इस project को लेकर आपके हिसाब से यह क्या हो सकता है comment section में जरूर mention करें वीडियो को like और चैनल को subscribe करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में नए अपडेट के साथ जय हिंद जय भारत